100 वर्षों पूर्व कस्बे के बुनकर समाज ने सबसे पहले हथकरघा पर कपड़ा बुनाई का कार्य शुरू किया और मोटे सूत से कपड़ा बुनना शुरू किया। धीरे धीरे कर बुनकरों ने कपड़ा बुनाई में रेशम का उपयोग करना शुरू किया, जिससे बुनकरों को कुछ अधिक पैसे मजदूरी के तौर पर मिलने लगे और बुनकरों की आर्थिक स्थिति में दिन प्रतिदिन सुधार होने लगा, जिससे हैंडलूम के उद्योग को पंख लगना शुरू हो गया। यह उद्योग लगातार विकसित होता गया। प्रतिदिन दर्जनों बाहरी व्यापारी कस्बे में आते और अपनी डिमांड के अनुसार साड़ियां खरीदते थे। बुनकर अपनी तैयार की हुई साड़ियों को उन व्यापारियों को बेचते थे, जिससे उन बुनकरों की जीविका सुचारू रूप से चला करती थी। आमतौर पर बुनकर मजदूरों की आर्थिक स्थिति और बेहतर होती गई। आम बुनकर को प्रतिदिन एक हथकरघा से 500 से लेकर 600 रुपए तक मजदूरी मिलती थी, जिससे बुनकर काफी खुशहाल रहता था। लगभग 25 साल पहले नवंबर 1999 को कस्बे में शिया सुन्नी दंगा भड़क गया, जिसके चलते क्षेत्र के लोगों में भय की स्थिति पैदा हुई। एक बार फिर से जनवरी 2000 में शाम के समय मार्केट के दौरान सीरियल बम ब्लास्ट हो गया। इसमें दर्जनों लोगों की हत्या हुई। इस घटना से बाहरी व्यापारियों का आवागमन बंद हो गया। व्यापारियों का कस्बे में आना बंद हुआ और कारोबार पूरी तरह बैठ गया, जो आज तक उबर नहीं सका। दंगे के बाद कारोबार तो शुरू हुआ, लेकिन साड़ियों को तैयार करने में उपयोगी रॉ मटेरियल रेशम, जरी आदि के भाव में उछाल के चलते आम बुनकर परेशान हो गया। इससे वह क्षेत्र के बड़े व्यवसायियों से रॉ मटेरियल लेकर औने पौने दाम पर उन्हीं व्यवसायियों को बेचकर अपने परिवार की जीविका चलाने पर मजबूर हो गया। धीरे धीरे हथकरघा उद्योग क्षेत्र के पूंजीपतियों के हाथ में सिमटता चला गया। विपणन केंद्र बना, लेकिन वह भी बेमतलब साबित हो रहा है।
क्या समस्या आ रही है आपके कारोबार में?
हम लोगों को कारोबार में यही दिक्कत आ रही है कि इस वक्त बहुत मंदी चल रही है और मान लीजिए कि हम लोगों को पानी वानी पीना पड़ता है। पहले रहता था तो बहुत अच्छा रहता था, 2000 के पहले कारोबार हम लोगों का बहुत अच्छा चल रहा था और इस वक्त बहुत ख़राब चल रहा है।
जी। जी।
इस वक्त जो है कि यहाँ से लोग काम धाम छोड़ के पलायन कर रहे हैं और सरकार हम लोगों के काम पे ध्यान नहीं दे रही है। जितना जो है कि ये मान लीजिए कि वो क्या बोलते हैं उसको, अरे किसान, हाँ किसान पे जितना सरकार ध्यान दे रही है हम लोगों पर नहीं दे रही है। हम लोगों को जो बिजली 72 रुपया फिक्स रेट था, फ्लैट रेट, आज हम लोगों को जो है कि 400 कुछ रुपया देना पड़ता है, 430 रुपया देना पड़ता है। जो अगर सरकार जैसे किसान पे ध्यान देती है, हम लोग उनसे नीचे हैं, हम लोगों पे भी ध्यान दे दे तो हम लोगों का कुछ कारोबार सुधर जाएगा।
पावर लूम के लिए बहुत बड़ी समस्या है।
नहीं तो आज कितनी मजदूरी आप लोग पा जाते हैं एक साड़ी पे?
एक साड़ी पर तो जो पहले 250 थी, आज 150 रुपया है।
अच्छा, तो हथकरघा पर आपने जो पावर लूम कैसे कर दिया, क्यों कर दिया?
भाई इस लालच में कर दिया कि हैंडलूम हटा के पावर लूम पर आ जाएंगे तो हो सकता है कि हम लोग और अच्छा हो जाए, बगैर उससे ख़राब पड़ गया हम लोगों को। पावर लूम बेचना पड़ रहा है अब, जगह जगह लोग जो है बेच रहे हैं, कोई लेने वाला नहीं है पावर लूम।
अच्छा, तो हैंडलूम क्यों नहीं, क्यों लगा रहे हैं?
भाई अब वो आसानी थी हैंडलूम में, हम लोग उसी में करते थे और तीन तीन लोग हैंडलूम में लगते हैं काम करने में।
हैंडलूम, हाँ।
तो अब मान लीजिए कि तीन लोग मिल के जो कर पूरे दिन में 100-150 रुपये का काम करेंगे तो कैसे पेट चलेगा, कैसे पेट चलेगा भाई? उसमें दवा भी करना है, बच्चों को पढ़ाना है, तो कहाँ से होगा?
मजदूरी दिन की दिन कम
हैं? मजदूरी जो है दिन पर दिन कम होती जा रही है।
अच्छा, एक दिन में एक लूम से कितनी इनकम हो जाती है लगभग?
मटेरियल आसमान
मान लीजिए कि एक लूम चलाएंगे तो दिन भर में 200-250 रुपया बहुत मुश्किल से, बड़ी मेहनत करेंगे, पावर अच्छा रहेगा तो मान लीजिए कि हो जाएगा।
अच्छा, बिजली की कटौती के संबंध में कोई दिक्कत?
बिजली तो मिला जुला के ठीक ही रहती है।
समस्या तो बहुत है। इस समस्या के लिए कि हम लोग बड़ा चिंता में हैं। आज की ये हालात हो गई है कि सभा बुनकरों को मजदूरी 200 रुपया मिलती थी, आज 100 रुपया हो गई है। जो 300 रुपया मिलती थी आज उसकी 140 रुपया हो गई है। और कच्चा मटेरियल जो धागा है वो दिन के दिन आसमान छू रहा है महंगाई का, और बुनकर का पेट पालना जीना दुश्वार हो गया है। आज ये स्थिति है कि एक बुनकर एक करघा से अपने परिवार का 20 साल पहले परिवार चला लेता था, आज एक बुनकर अपने एक करघा से पूरा परिवार नहीं चला पाता, अपने बच्चों का पेट नहीं पाल सकता, तो बच्चों को शिक्षा कहाँ से देगा, पढ़ाई कहाँ से करा पाएगा, दवा इलाज कहाँ से कराएगा। और पिछली सरकार में जो बिजली मिलती थी हमको 72 रुपया फिक्स महीना जमा करना पड़ता, ये सरकार में 430 रुपया महीना। उससे पहले बसपा सरकार थी, उसमें 72 रुपया भी जमा करना पड़ता था। इसी सरकार में इतनी महंगाई, बिजली की महंगाई हो गई है, 430 रुपया महीना जमा करना पड़ता है। और मजदूरी दिन की दिन कम हो जा रही है, मटेरियल आसमान छू रहा है। और बुनकर इस स्थिति में पहुंचा है बुनकर कि अब अपना पेट पालना दुश्वार है। कोई बाहर जा रहा है, गारा मट्टी कर रहा है और बम कांड से लेकर मुबारकपुर बहुत पीछे हो गया है।
अच्छा, ये कब घटना हुई थी बमकांड वाली?
2000 में 99 से 2001 तक लफड़ा था, इसमें पूरा मुबारकपुर 100 साल पीछे चला गया, 100 साल पीछे चला गया। हम बुनकर लोग का जीना और पेट भरना दुश्वार हो गया है। मुझे डर है कहीं बुनकर आत्महत्या न कर लें। इसी तरह अगर सरकार हम लोग पर ध्यान न दे बुनकरों के, तो बुनकर आत्महत्या कर लेगा, ये हाल है।
देखिए, बुनकरों की समस्या जो यहाँ सबसे बड़ी आ गई है, इसकी जो मार है, मंदी की मार, ये सबसे बड़ी समस्या हो गई। आज से पहले हमारा मुबारकपुर इसी सनती से, बल्कि मुबारकपुर नहीं, ये कह लिया जाए कि देश विदेश में इसी सनती कपड़े के नाम से, बुनकर साड़ी के नाम से पहचाना जाता था मुबारकपुर। लेकिन बढ़ती महंगाई ने इसे खा लिया और जो कुछ कोर कसर बची यहाँ के कुछ झगड़े वगैरह के बीच चले गए और हमारा रॉ मटेरियल अधिक से अधिक महंगा हो गया। और एक अनदेखी तो इनके साथ मजदूरों के साथ यहाँ जो गृहस्था लोगों ने भी किया कि मजदूरी कम से कम रेट तय कर दिए, ये भी एक बहुत बड़ी मार है। और बिचौलियों के हाथ सारा कारोबार चला गया। जो 2015 में विपणन केंद्र बना था, इसी मंथा से बना था कि बिचौलियों से बचते रहें, लेकिन उसका हमें भी कोई लाभ नहीं मिला। तो ऐसी दशा में हमें तो यही लगता है कि अब ये खत्म के कगार पर पहुंच गया है और हमारी जीविका चलाना मुहाल हो गया है। अब हमारे बच्चे पलायन कर रहे हैं और अगर सरकार इस पर तनिक भर ध्यान नहीं दे रही है, जो हमारे लिए काफ़ी दिक्कत की बात है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।